हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 1.6 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं क्या है। फाइंड आउट 64 की पावर वन बाई टू, थर्टी की पावर वन बाई फाइव, वन ट्वेंटी फाइव की पावर वन बाई थ्री। इनके आंसर्स हमने यहाँ पे फाइंड आउट करने हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा ये क्वेश्चंस करने से पहले आप एक बार इंट्रोडक्शन वीडियो देखिए इस चैप्टर की, वहाँ पे मैंने कुछ फॉर्मूलाज बताए हैं एक्सपोनेंट्स के, वो आपको अच्छे से क्लियर होने चाहिए, तब आप इन क्वेश्चंस को बिल्कुल चुटकियों में सोल्व कर देंगे। अदरवाइज हम यहाँ पे देखते हैं अगर आपने इंट्रोडक्शन देख चुके हैं तो। सबसे फर्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा वो क्या है, 64 की पावर वन बाय टू। अब 64 का किसका रूट होता है, किसका स्क्वायर रूट होता है, 8 का स्क्वायर क्या होता है हमारा, एट एट जा सिक्सटी फोर होता है। तो मैं 64 को क्या मैं 8 की पावर 2 लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ। देखो 64 का रूट 8 होता है तो 8 का स्क्वायर लिख सकता हूँ मैं, इसको लिख दूंगा 8 का स्क्वायर और इसकी पावर कितनी गिवन है, वन बाई टू। एट का स्क्वायर का मतलब एट मल्टीप्लाई एट, एट एट जा सिक्सटी फोर। तो यहाँ पे ऊपर 2 है, ये वन बाई टू है, तो इसको क्या लिख दूंगा मैं, 8 की पावर 2 मल्टीप्लाई वन बाई टू, टू से टू कैंसिल, तो क्या बच गया हमारा यहाँ पे 8, 8 आंसर आ गया इसका फर्स्ट पार्ट का। बिल्कुल सिंपल था। नेक्स्ट चलते हैं सेकंड पार्ट पे। 32 की पावर वन बाई फाइव। अब 32 किसकी पावर 5 होता है, 2 की पावर 5 जो होता है वो होता है हमारा 32, 2 की पावर 5 इंटू 1 की पावर वन बाई फाइव। देखो 32 में अगर 2 को मैं 5 टाइम्स मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या आएगा, टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, टू जा थर्टी टू। तो 2 की पावर 5 कितना हुआ, 32। तो 2 की पावर 5 इंटू वन बाई फाइव किसके इक्वल आ गया, 2 की पावर 5 मल्टीप्लाई वन बाई फाइव, फाइव से 5 कैंसिल तो आंसर आ गया 2। This is the answer. Clear है, बिल्कुल इजी थे। थर्ड पार्ट पे चलते हैं। थर्ड पार्ट में क्या गिवन है, 125 की पावर वन बाई थ्री। अब 125 किसकी पावर 3 होता है, 5 की पावर, तो 5 की पावर 3 इसकी पावर वन बाई थ्री। देखो 5 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 5, 5 5 जा 25, 25 5 जा 125, तो 5 की पावर 3 क्या आ गया, वन बाई थ्री। तो यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो 5 की पावर 3 मल्टीप्लाई वन बाई थ्री, थ्री से 3 कैंसिल, तो क्या आ गया हमारा 5। अब ये कैसे पता चले कि सर ये 5 की पावर 3 है या ये 2 की पावर 3 है, इनके फैक्टर्स निकाल लो। जैसे 32 के फैक्टर निकाल लो, 2 से डिवाइड करो 16, 2 से डिवाइड किया 8, 2 से डिवाइड किया 4, 2 से डिवाइड किया 2, कितने टाइम्स 2 आ गए, 5 टाइम्स, 5 टाइम्स आ गए तो 2 की पावर 5। ऐसे ही 125 को कर लो, 125 को 5 से करेंगे 25, फिर 5 से करेंगे 5, कितने टाइम्स आ गए, 3 टाइम्स, तो 5 की पावर 3। क्लियर है, कोई डाउट नहीं होगा आपको। क्वेश्चन नंबर सेकंड देख लेते हैं अब।
क्वेश्चन नंबर सेकंड के अंदर क्या करना है हमें, सेम फॉर्मूलाज पता होने चाहिए, रूट स्क्वायर रूट वगैरह पता होने चाहिए और फॉर्मूलाज बिल्कुल सिंपल है। नाइन की power three by two given है। अब नाइन किसका स्क्वायर होता है, थ्री का स्क्वायर, थ्री थ्री जा नाइन होता है तो थ्री की पावर टू और इसकी पावर क्या गिवन है, थ्री बाई टू। अब दोनों पावर्स में है तो इनको क्या कर देंगे, थ्री की power two multiply three by two, two से टू कट गया तो थ्री की पावर क्या बचा, थ्री, और थ्री की पावर थ्री कितना हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। तो ये आ गया हमारा आंसर। मीन्स थ्री की तीन बार मल्टीप्लाई, थ्री मल्टीप्लाई थ्री मल्टीप्लाई थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री जा twenty seven. Second part, thirty two की power two by five, thirty two को क्या लिख सकता हूँ मैं, टू की पावर फाइव, अभी प्रीवियस क्वेश्चन में किया था, इसकी पावर है टू बाई फाइव, तो क्या बन गया, टू की पावर फाइव मल्टीप्लाई टू की power two by five, five से फाइव कैंसिल तो बचा क्या, टू की पावर टू। अब टू की पावर टू किसके इक्वल होता है, टू टू जा फोर, ये आंसर आ गया हमारा। क्लियर है। थर्ड पार्ट पे चल पड़ते हैं। सिक्सटीन की पावर थ्री बाय फोर, नीचे फोर है तो सिक्सटीन किसकी पावर फोर होता है, टू की पावर फोर, टू की पावर फोर क्या होगा, सिक्सटीन, तो इसकी पावर क्या है, थ्री बाय फोर, तो इसको क्या लिख देंगे, टू की power four multiply three by four. देखो मल्टीप्लाई में इसीलिए फोर से फोर कैंसिल तो क्या आ गया, टू की पावर थ्री, टू की पावर थ्री कितना होता है हमारा एट, तो आंसर आ गया एट। क्लियर है। नेक्स्ट चलते हैं फोर्थ पार्ट पे, इंपॉर्टेंट है। वन ट्वेंटी फाइव की पावर माइनस का वन बाई थ्री। अब वन ट्वेंटी फाइव किसकी पावर थ्री होता है, क्योंकि बेस में यहाँ पे डिनोमिनेटर में थ्री है ना, तो थ्री की चेक करेंगे। फाइव की पावर थ्री मल्टीप्लाई में क्या है, माइनस वन बाई थ्री, तो इज इक्वल टू क्या आ गया, फाइव की पावर थ्री मल्टीप्लाई में minus one by three, three से थ्री कैंसिल, तो फाइव की पावर क्या बची, माइनस वन। इसको कैसे लिख सकते हैं, नीचे लेके जाएंगे तो वन बाई फाइव की पावर वन, तो मतलब one by five, negative power को नीचे लेके गए पॉजिटिव हो जाएगा। दिस इज द आंसर। बिल्कुल ईजी है, आपको एक्सपोनेंट्स के फॉर्मूलेज थोड़े से पता होने चाहिए। कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज क्वेश्चन नंबर थर्ड देख लेते हैं इसका क्या है। क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर क्या है, सिंप्लीफाई करना है हमें। फर्स्ट पार्ट देखते हैं क्या है, टू की पावर टू बाई थ्री है, मल्टीप्लाई करना है टू की पावर वन बाई फाइव से। देखो दोनों बेस सेम है, फॉर्मूला क्या होता है, अगर ए की पावर एम है और ए की पावर एन है तो यहाँ पे फॉर्मूला बन जाता है ए की power m plus n, power add हो जाती है। तो यहाँ पे भी देखो ये भी टू है ये भी टू है, तो टू की पावर क्या हो जाएगी, टू बाई थ्री प्लस में वन बाई फाइव। इसका एलसीएम ले लेंगे तो क्या बन गया, टू की पावर फाइव और थ्री का एलसीएम फिफ्टीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फाइव टू जा टेन, प्लस फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री वन जा थ्री, तो क्या बन गया ये टू की पावर टेन और थ्री थर्टीन बाई फिफ्टीन, आंसर आ गया हमारा।
क्लियर है? सेकंड पार्ट पे चलते हैं। वन बाय थ्री की पावर थ्री, इस पूरे की पावर सेवन है, तो इसको क्या लिख देंगे, वन की पावर सेवन अपॉन में थ्री की पावर थ्री और इसकी पावर सेवन। अब देखो एक फॉर्मूला होता है ए की पावर एम और उसकी पावर एन हो, तो कैसे लिख देंगे, ए की पावर एम इंटू एन लिखा जा सकता है। तो यहाँ पे वन की पावर सेवन, किसी की पे वन की पावर कुछ भी हो तो वन ही होता है अपॉन में। यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री की पावर सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ये आंसर आ गया हमारा। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं थर्ड पार्ट। इलेवन की power one by two upon में इलेवन की पावर वन बाई फोर। अब देखो ये मल्टीप्लाई में होते तो पावर ऐड हो जाती है, अब डिवाइड में तो पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएगी। क्या फॉर्मूला होता है, ए की पावर एम अपॉन में ए की पावर एन हो, तो ए की पावर एम माइनस एन हो जाता है। तो यहाँ पे भी सेम फॉर्मूला यूज करेंगे तो क्या हो जाएगा, इलेवन की power one by two minus में वन बाई फोर। तो क्या आ गया यहाँ पे, इलेवन की power one by two minus one by four करेंगे तो एलसीएम आ गया फोर, तो टू टू जा फोर, टू माइनस वन, तो कितना आ गया यहाँ पे इलेवन की power one by four. This is the answer. Fourth part देखते हैं इसका क्या है, सेवन की power one by two into eight की पावर वन बाई टू। अब यहाँ पे क्या यूज होगा, यहाँ पे अगर देखो ए की पावर एम है इंटू बी की पावर एम है, तो हम क्या लिख सकते हैं, ए इंटू बी को इकट्ठा लिख देंगे ए बी की पावर एम, मीन्स मल्टीप्लाई करके। तो यहाँ पे देखो सेवन की power one by two, eight की पावर वन बाई टू, तो सेवन और एट को क्या लिख देंगे इकट्ठा, सेवन इंटू एट की पावर वन बाई टू, या फिर सेवन एट जा क्या होगा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स की power one by two. This is the answer. I hope आपको ये क्वेश्चन भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब आपको पता चल गया होगा फॉर्मूले कितने इंपॉर्टेंट है। तो इंट्रोडक्शन आप जरूर देख के वीडियो को, ए, वीडियो, इंट्रोडक्शन वीडियो को देख के आप इन क्वेश्चंस को करेंगे तो डाउट नहीं आएंगे। अगर डायरेक्टली कहीं पे जंप करके क्वेश्चन देखते हैं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा पहले इंट्रोडक्शन देखिए, फिर आप क्वेश्चंस कीजिए, आपको इजीली सारे क्वेश्चन समझ में आ जाएंगे। फिर भी कोई डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अदरवाइज चैनल पे कमेंट करके बताइए आपको चैनल कैसा लगता है, और क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक के बच्चों को जरूर शेयर करें, क्योंकि सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक का सिलेबस यहाँ पे अवेलेबल है। Thank you students for watching this video and thanks for your love and support for this channel. Thank you students.